Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि हम port forwarding कैसे करते हैं Sophos XG firewall version 18 में। तो इससे पहले वाले वीडियो में मैंने गाइज आपको बताया कि नेट रूल के थ्रू हम कैसे port forwarding करते हैं। अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि firewall रूल के थ्रू हम कैसे port forwarding करते हैं। इसमें हम port forwarding दो तरीके से कर लेते हैं। जो पहला तरीका होता है, मैंने उसको ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है और उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा कैसे हम नेट रूल के थ्रू port forwarding करते हैं, चाहे किसी आरडीपी सर्वर का करना है या किसी वेब सर्वर का करना है कोई, या कोई एफटीपी सर्वर करना है, उसको कैसे हम port forwarding करते हैं, मैं वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताया हुआ ऑलरेडी। तो आज मैं दूसरा तरीका बताऊँ, मतलब दूसरा स्टेप्स बताऊंगा कि उसको हम कैसे इनेबल करके port forwarding कर सकते हैं जो पहले वर्जन 17 में था। तो गाइस सबसे पहले आपको अपने firewall लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद सबसे पहले हमको firewall रूल एंड पॉलिसीज पे क्लिक करना है। firewall रूल एंड पॉलिसीज पे जब हम क्लिक करेंगे गाइस, तो उसके बाद हमको firewall रूल्स को सिलेक्ट करना है, क्लिक करना है यहाँ पे। अब जैसे हम firewall रूल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऐड firewall रूल पे हमको क्लिक करना है। जब ऐड firewall रूल पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे न्यू firewall रूल ऑप्शंस है, इसके ऊपर जस्ट हमको क्लिक करना है। अब न्यू firewall रूल पे क्लिक करने के बाद आप गाइस यहाँ से पूछ रहा है कि firewall मतलब रूल नेम, तो रूल नेम हम यहाँ पे देते हैं, हम वैन टू लैन की एक ट्रैफिक क्रिएट करेंगे, वैन टू लैन, और हम वेब सर्वर के लिए बना रहे हैं, वेब सर्वर, राइट। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पूछ रहा है, डिस्क्रिप्शन पे हम टेस्ट दे देते हैं, आपके ऊपर आप कुछ भी दे सकते हैं। अब यहाँ पे पोजीशन है, तो हम यहाँ पे कोई भी आप रूल बनाए तो सबसे उसका रूल पोजीशन जो होता है हमेशा टॉप होना चाहिए। और यहाँ पे एक्शन है तो इसको हम एक्सेप्ट रखेंगे। और यहाँ पे लॉग ट्रैफिक है, इसको हम इनेबल करेंगे। जैसे इस, इस रूल में कोई भी एक्टिविटी होगी तो उसके लॉग्स जनरेट होंगे, जिसको हम देख के ट्रबल शूट कर सकते हैं, या कोई अनऑथराइज पर्सन ने एक्सेस किया, वो सारे डिफॉल्ट में हमको यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे हमको रूल ग्रुप है तो इसको हमको ऑटोमेटिक से ऑटोमेटिक हम अभी है इसको हम नन कर देते, क्योंकि हमारे हमारे मतलब हमने अभी रूल ग्रुप बनाया ही नहीं है। अब गाइस इतना तो आपको क्लियर हो गया कि यहाँ पे नाम और एक्सेप्ट ये सारी चीज़ें करते हैं। अब थोड़ा सा मैं मूव होकर नीचे आ जाता हूँ। अब यहाँ पे गाइस बोल रहा है कि सोर्स, सोर्स मीन्स देखिए select the source zone network and devices. अब सोर्स जोन मतलब क्या है, हमारा सोर्स जोन मतलब वैन है, सोर्स जोन मतलब वैन है। तो अब यहाँ पे सोर्स जोन अगर वैन टू लैन का भी आप port forwarding करते हैं किसी सर्वर का, तो आपका सोर्स जोन हमेशा लैन वैन होता है। तो अब आप यहाँ पे सोर्स जोन वैन सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे सोर्स नेटवर्क एंड डिवाइसेस मतलब जो बाहर से लोग आपके मशीन को एक्सेस करेंगे, चाहे वो सर्वर हो, चाहे एफटीपी हो, चाहे कोई भी चीज़ हो, अब उसके उस डिवाइस के लिए क्या सोर्स नेटवर्क एंड डिवाइसेस। अगर आपको पता हो कि आपका कोई ऐसा ऑफिस है, वहाँ पे एक सिंगल यूजर है जो आपको वीपीएन के थ्रू या फिर डायरेक्ट वेबसाइट पे एक्सेस करता है, आप उसका यहाँ पे पब्लिक IP ऐड कर सकते हैं। अगर आपको पता है कि आपके सारे क्लाइंट एक इंडिया कंट्री से एक्सेस कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर दीजिए। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा कंफ्यूजन है, जैसे मैं यहाँ पे I N अब जैसे मैंने sorry guys sorry sorry I I N D I A India India select करता। अब अब क्या होगा कि अब जो भी इस रूल को कनेक्ट करेगा, अगर वो इंडिया में होगा, इंडिया की पब्लिक IP होगी तो ही इस रूल को कनेक्ट कर सकता है, अदरवाइज नहीं। इसी तरह आप, आप यहाँ पे पब्लिक IP ऐड कर सकते हैं। अभी मैं यहाँ पे रूल पोजीशन में इंडिया रख देता हूँ या फिर एनी रख देता हूँ, थोड़ा सा आप लोग को समझने के लिए मैंने यहाँ पे बताने की कोशिश किया गाइस। तो मैं यहाँ पे एनी रख दिया। इसी प्रकार से आप कुछ भी रख सकते हैं यहाँ पे, जहाँ से आपके यूजर सेलेक्ट करते हैं, देखते हैं या इसको ओपन करते हैं। अब यहाँ पे ड्यूरिंग शेड्यूल टाइम, अब यहाँ पे पूछ रहा है ऑल टाइम, ये रूल को आपको ऑल टाइम ऑन रखना है कि वर्क आवर्स ऑन करना है, वर्क आवर्स फाइव डेज ऑन करना है, फाइव वीक, जैसा चाहे वैसा कर सकते हैं आप यहाँ पे। तो मैं अभी इसको ऑल टाइम ऑन रखता हूँ गाइस। इतना मुझे लगता है आपको क्लियर हुआ होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। अब यहाँ पे डेस्टिनेशन, डेस्टिनेशन एंड सर्विसेज, अब इसमें डेस्टिनेशन मतलब कि वैन से जो आएगा लाइन में, वो लाइन का सर्वर कौन सा, वो लाइन जोन में या डीएम जोन जोन में, ये पूछ रहा है। सर्विसेज मीन्स कि आप क्या service इनेबल कर रहे हैं जो बाहर से लोग एक्सेस करेंगे। तो अब यहाँ पे डेस्टिनेशन जोन हमारा वैन से लाइन होगा, तो हम यहाँ पे लाइन सेलेक्ट करेंगे। अगर आप port forwarding बनाएंगे तो आपको इसी प्रकार से बनाना और इसमें कोई चेंजेस नहीं करना है। और डेस्टिनेशन जोन लाइन होगा और डेस्टिनेशन नेटवर्क जो अगाई जाएगा firewall के उस इंटरफेस का जिसके ऊपर आपका पब्लिक IP टर्मिनेटेड है, जो इंटरनेट का केबल लगेगा जिस firewall पे उसका। तो यहाँ पे हमारा जो इंटरनेट का केबल जिस इंटरफेस पे लगा हुआ है, जिसको हम port forwarding कर रहे हैं, port नंबर टू पे, port बी पे लगा हुआ मेरा है। तो port बी मेरा इंटर वैन इंटरफेस है जिसको हम port forwarding करा रहे हैं। तो आपको यहाँ पे इंटरफेस सिलेक्ट करना पड़ेगा वो जो इंटरनेट का है और लाइन इंटरफेस जो आपने लाइन के लिए इंटरफेस बनाया है। अब यहाँ पे सर्विसेज पूछ रहा है। अभी देखिए यहाँ पे सर्विसेज एनी रख सकते हैं या फिर आप चाहते हैं कि पर्टिकुलर कोई service हो, जैसे मैं आर डी पी सेलेक्ट कर लूँ। आर डी पी यहाँ पे नहीं, मुझे क्रिएट करना पड़ेगा। जैसे मैं पिंग सेलेक्ट कर लेता हूँ, पिंग हो गया, और यहाँ पे H T T P S, H T T P select कर सकते हैं। अब इसको मैं अप्लाई कर दिया। अब चाहते हैं कि आप ऐड न्यू आइटम में जाके कस्टम में क्रिएट कर सकते हैं कि आपको नहीं भाई इसके अलावा कोई आपके port ऐसे है जो आपको ऐड करना है, तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं इस सर्वर के लिए। अब यहाँ पे जाइए आप, यहाँ पे टेस्ट port में, सॉरी गाइस सॉरी, अब जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ टेस्ट port टाइप कर देता हूँ। अब यहाँ से जैसे मुझे नाइन जीरो नाइन नाइन जीरो नाइन को port forwarding कराना है, ये भी port मुझे एक्सेस देना, तो आप यहाँ पे कस्टम port क्रिएट कर सकते हैं। मेरा कहने का मतलब गाइस ये है कि आप यहाँ पे कस्टम port क्रिएट कर सकते हैं। अब जैसे मैंने इतने सारे port क्रिएट कर दिए, आपको जिसको जो चाहिए वो यूज कर सकते हैं, इसमें कोई कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब इतना ही क्रिएट करना पड़ता है, ठीक है। अब इसका नेक्स्ट पार्ट में अभी बताऊंगा, मीन्स दूसरे स्टेप में कि ये हमको अगर मैं डी नेट रूल बनाना है, किसी सर्वर को port forwarding करना है, किसी सर्वर का आरडीपी इनेबल करना है, कोई वेब सर्वर है या एप्लीकेशन सर्वर उसको चलाना है, बाहर से कोई एक्सेस कर रहा है, तो ये स्टेप्स होते हैं। अब इसको हमको इतना करने के बाद हमको कर देना गाइस इसको सेव। सेव करने के बाद अब नेक्स्ट स्टेप क्या है वो मैं आपको बताऊंगा आफ्टर, जब तक वीडियो सेव नहीं होता है। अब हमने जो रूल बनाया WAN to LAN web server, ये हमारा क्रिएट हो गया। अब हमारा वेब सर्वर के लिए हमने एक रूल बना दिया है। अब इस ये रूल के लिए हमको अब नए रूल में जाना है एक्टिवेट करने के लिए। अब हम नए रूल में जाएंगे गाइस। नए रूल में जाने के बाद हमको क्या करना पड़ेगा, add new NAT rule, new NAT rule create करेंगे। अब यहाँ पे हमको नाम देना पड़ेगा, जैसे मैं यहाँ पे WAN to LAN web server, इसके लिए हमने रूल बनाया, हमने ये दे दिया यहाँ पे। अब रूल पोजीशन में हमको यहाँ पे टॉप रखना है। अब अभी गाइज यहाँ पे थोड़ा सा आप कॉन्सेप्ट ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जो लोग रूल क्रिएट करते हैं यहीं पे उनको उनका port forwarding में गड़बड़ हो जाता है, जिससे उनका port forwarding नहीं होता, जो बहुत सारे कमेंट्स करते रहते हैं। हम फर्स्ट स्टेप का सक्सेसफुली कर लेते हैं, लेकिन सेकेंड स्टेप में ही हमको प्रॉब्लम होता है। अब यहाँ पे क्या ओरिजिनल सोर्स एनी रहता है और translated source S NAT original रहता है, इस चीज को आपको ध्यान देना। अब ओरिजिनल डेस्टिनेशन, अब ओरिजिनल डेस्टिनेशन मतलब क्या है कि आपसे ये पूछ रहा है कि भैया आपके जो बाहर से जो जो कोई मोबाइल से एक्सेस करके आपके सर्वर तक आएगा तो वो डेस्टिनेशन port, मतलब जो firewall के ऊपर जो इंटरनेट की केबल लगेगी उसका port पूछ रहा था। अब यहाँ पे हैश टाइप करेंगे, अब port टाइप कर देंगे आप, तो यहाँ से आपको वो इंटरफेस port बी सिलेक्ट करना है जिसके ऊपर आपका आईएसपी की केबल लगी है, ठीक है। अब original services, original services guys any रहेगा, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, आपने ऑलरेडी कर दिया है। अब तो, अब यहाँ पे करना है ट्रांसलेटेड डेस्टिनेशन। अब यहाँ पे गाइज देखिए आपको यहीं पे आपको जैसे आ, कोई आ, जैसे मैं बताना चाहूँगा कोई इंटरनेट है, जैसे कोई कोई भी आ, आपका सर्वर है, उसको अब यहाँ पे हम सर्वर का IP एड्रेस देंगे जो लोकल सर्वर जो लाइन में है। अब यहाँ से क्रिएट क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे मैं दो चीज़ आपको बता देता हूँ, मैं IP लिस्ट सिलेक्ट करता हूँ ताकि आपको बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होती है। अब जैसे मैं यहाँ पे वेब सर्वर, ये मेरा सर्वर है जिसको हम port forwarding कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम यहाँ पे आपके पास एक सर्वर तो एक IP रख दीजिए, आपके पास ढेर सारे सर्वर हैं जिनको port forwarding करें उनकी IP रख दीजिए, तो एक ही रूल में सारे सर्वर चल जाएंगे। तो यहाँ पे जैसे मैं अभी अब मेरे सर्वर का IP one seven two sixteen dot sixteen dot one zero two ये मेरे सर्वर का वेब सर्वर का IP है जिसको मैं port forwarding कर रहा हूँ इंटरफेस port बी से। तो यहाँ पे कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब मैंने यहाँ पे वेब सर्वर क्लिक दिया, अभी मेरा डेस्टिनेशन port ये है, मतलब अगर मैं, मैं अपने मोबाइल से इस वेब सर्वर को खोलूंगा तो सबसे पहले मेरे मोबाइल का डेटा आएगा मेरे firewall के port बी, मतलब इंटर आईएसपी के port बी पे आएगा, फिर आईएसपी के port बी से जाएगा लाइन को, लाइन फिर हमारे लोकल लोकल जो लोकल IP एड्रेस हैगा वहाँ जाके ट्रांसलेटेड डेस्टिनेशन में ड्रॉप कर देगा। कुछ इस प्रकार से चलता है गाइज। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये इनबाउंड ट्रैफिक जो हमारा रहेगा यहाँ पे लाइन रहेगा, port बी रहेगा। यहाँ से गाइज हम एनी रख देते हैं ताकि किसी को कोई कंफ्यूजन ही ना हो। Inbound traffic any, outbound traffic any. अब इसमें चाहेंगे तो इनबाउंड के लिए आप port मतलब इनबाउंड इंटरफेस सेलेक्ट कर सकते हैं, आउटबाउंड मतलब आउटबाउंड मतलब वो इंटरफेस जो बाहर ट्रैफिक भेज रहा है मतलब आईएसपी। इनबाउंड मतलब वो इंटरफेस जो नेटवर्क लाइन में है तो लाइन लाइन port. इसमें थोड़ा सा भी आप कंफ्यूजन मत होना, इसी प्रकार से आपको करना है, इसमें और कहीं कुछ नहीं चेंजेस करने हैं। और यहाँ पे आप लूप बैक भी क्रिएट कर सकते हैं, बट अभी हमको यहाँ पे कोई गाइस ऐसी ज़रूरत नहीं है। मैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके आ जाऊँ तो बस इतना ही गाइज है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग के लिए मैं यहाँ पे इनबाउंड आउटबाउंड सेलेक्ट कर लेता हूँ। मेरा port ए लाइन है, मैं आपको बता रहा हूँ port ए मेरा लाइन है, और यहाँ पे आउटबाउंड में port मेरा बी जो है वैन है। तो इस प्रकार से आपको सिलेक्ट करना है, मतलब port ए जो है मेरा लाइन है, port बी जो मेरा वैन है, out out interface port B मेरा है और इन इंटरफेस port ए है। अब यहाँ पे अब हमको कहीं कुछ नहीं करना है, जस्ट अब इस रूल को हमको सेव करना है गाइड, इतना ही करना है। मैं एक बार आपको फिर से दिखाना चाहूँगा, आप ये दो स्टेप करेंगे तो आपके जो firewall रूल आप बना रहे हैं नेट रूल, ये आपका कंप्लीट सक्सेसफुली क्रिएट होगा और इसमें कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो गाइड, यहाँ पे हमने source original source any, translated source original, destination network हमारा इंटरफेस का IP, port नंबर और ट्रांसलेटेड डेस्टिनेशन जिस जिस सर्वर का सर्वर का लोकल IP एड्रेस जो आपके नेटवर्क में सर्वर उसका लोकल IP एड्रेस यहाँ पर रखना। बाकी ओरिजिनल सर्विसेज एनी और ट्रांसलेटेड service ओरिजिनल इतना रखना है। और फिर और स्क्रॉल डाउन करके तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे इनबाउंड ट्रैफिक, इनबाउंड मतलब port ए हमारा लाइन इंटरफेस है, आउटबाउंड port बी जो हमारा वैन इंटरफेस है। अब इसको हम कर देंगे सेव। इतना ही आपको करना है और कहीं भी कुछ नहीं करना है। अब इतना जैसे ही आप करेंगे आपका सर्वर का port forwarding स्टार्ट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने WAN to LAN web server के लिए बनाया जो पूरा हमारा सक्सेसफुली प्रॉपर तरीके से यूज हो, मतलब आ, बन गया है। अब इसको हम टेस्ट भी करके देख लेंगे। इसी प्रकार से आपको करना, अगर मैं आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट की जरूर रिप्लाई करूंगा। सॉरी गाइस, मैं आपको बताना चाहूँगा अभी हमने नए रूल में कुछ यहाँ पे हमारा ये रूल दिख रहा है और firewall रूल में आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, थोड़ा सा टाइम ले रहा है गाइस। और firewall रूल में आ, आप देख सकते हैं यहाँ पे firewall में ये हमारा WAN to LAN web server, ये हमने ये रूल बनाया, रूल आईडी हमारा सिक्स है और हैश वन है। तो इसी प्रकार से आपको भी करना है। अगर आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम होती है port forwarding में करने लेके, या कोई एप्लीकेशन सर्वर एप्लीकेशन कोई एप्लीकेशन सर्वर उसका port forwarding करना है, कोई वेब सर्वर उसको port forwarding करना है, कोई आपका आ, कहीं से होस्टिंग कर रहे हैं या उसका लिंक port forwarding करना है, या कोई साइट है आपको port forwarding करना है, या कोई एप्लीकेशन का port नंबर है या आरडीपी है, ये कुछ भी आपको करना है तो इस इस वीडियो को देख के आप उस तरह से कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करेंगे, मैं आप हंड्रेड परसेंट आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा। तो दोस्तों प्लीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।